नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कुंभ राशि के जो व्यक्ति होते हैं उनका जो career होता है वो कौन से क्षेत्र में कर सकते हैं, उनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व है उसके आधार पर कौन सा ऐसा career है जो जिसमें वो आगे बढ़ सकते हैं, इसी के संदर्भ में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का जो career है वो कौन से क्षेत्र में हो सकता है, उनका खुद का जो व्यक्तित्व है वो किस प्रकार का है और कौन से क्षेत्र उनके लिए अनुकूल हो सकते हैं, इसी के विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कुंभ राशि के जो व्यक्ति होते हैं उनका जो career होता है या फिर उनका career, उनके career के लिए कौन सा क्षेत्र सबसे ज़्यादा अनुकूल होगा। सबसे पहले हम ये जानकारी लेंगे कि उनका जो व्यक्तित्व है वह किस प्रकार का होता है, मतलब कुंभ राशि के जो व्यक्ति होते हैं उनका व्यक्तित्व किस प्रकार का होता है, क्योंकि आपका जो व्यक्तित्व है, आपका जो नज़रिया है, जीवन के प्रति आपकी जो दृष्टि है, आपके जो पॉजिटिव एस्पेक्ट है उसके आधार पर अगर आप आपका जो career है वो होगा तो career में काफ़ी ज़्यादा आप आगे बढ़ सकते हो, क्योंकि दिन का कई जो काम होता है या फिर कई जो घंटे होते हैं वो career के बारे में ही हम सोचते हैं। तो इस वजह से आपका जो व्यक्तित्व है वो जान लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। तो ज्योतिषीय रूप से अगर देखा जाए तो कुंभ जो राशि है वो काल पुरुष की जो कुंडली होती है उसमें ग्यारहवें स्थान में आने वाली राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वह शनि है। यह जो राशि है यह वायु तत्व की राशि है और स्थिर राशि है। सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात इस राशि में जो देखी जाती है वो है उनका डिसिप्लिन। यह जो राशि अकेली यह राशि है, संपूर्ण जो बारह राशि है उसमें अकेली ये जो राशि है वो काफ़ी ज़्यादा डिसिप्लिन मेंटेन करती है। हालांकि डिसिप्लिन में रहना किसी लोगों की, कई लोगों को ज़्यादा पसंद नहीं आता, लेकिन यह जो राशि है बचपन से ही वो डिसिप्लिन में रहना पसंद करती है और काफ़ी शेड्यूल्ड लाइफ जीती है। मतलब कौन से वक्त में क्या करना चाहिए, कौन से टाइम पे क्या करना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए, इन सभी के बारे में इसके इनके खुद के नियम होते हैं और वो बहुत ज़्यादा सटीक होते हैं। और यही जो नियम है, यह नियम या जो व्यक्ति होते हैं वो अपने घर पर लोग जो होते हैं उनके ऊपर भी लादते हैं, जिसकी वजह से घर के जो लोग हैं उनके साथ इनकी ज़्यादा नहीं जमती। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, जो सभी बारह राशियाँ हैं, मतलब जिसमें कि मिथुन, तुला और जो कन्या राशि है वो बौद्धिक तत्व की राशि मानी जाती है या फिर उसमें उनमें बुद्धिमत्ता काफ़ी अच्छी देखी जाती है। लेकिन सबसे ज़्यादा बौद्धिक जो राशि है वो यही राशि है, कुंभ राशि है। और इनकी जो बौद्धिक होती है वो काफ़ी अच्छी देखी जाती है, काफ़ी सटीकतापूर्वक विचार यह राशि करती है। लेकिन होता यही है कि जो राशि बुद्धिमान होती है और जिनके पास बुद्धि ज़्यादा होती है वो हमेशा तथ्य के ऊपर आधारित होती है, मतलब लॉजिक के ऊपर चलने वाली ये राशि होती है। क्या करने से क्या होगा या फिर किस तरह से वो बात करनी होगी, और जब तक ये कंफर्म नहीं होते तब तक किसी भी काम, कोई किसी भी प्रकार का वो काम नहीं करेंगे। और अपना जो काम है बहुत ईमानी इतबारे करना यह इस राशि में काफ़ी अच्छा देखा जाता है। इनको सौंपा हुआ कोई भी काम हो, अगर उनसे अगर कोई काम बनता है तो ही यह राशि हाँ बोलेगी, अगर कोई काम नहीं बनता तो वो ना भी करेगी। मतलब अगर इस राशि में किसी भी काम के लिए हाँ कर दी तो समझ लेना किसी भी हालत में यह राशि वो काम पूरा करके ही छोड़ेगी। मतलब अगर अपने आप, अगर इनमें कॉन्फिडेंस है, अगर इन, इनको लगता है कि कोई भी काम इनके लिमिट के अंदर है या फिर वो पूरा कर सकती है तो ही वो हाथ में लेंगे। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, इस राशि के जो व्यक्ति होते हैं इन्हें ज़्यादा बोलना पसंद नहीं आता। मतलब जैसे कि बाकी के हमने जो राशियाँ देखी, जैसे कि वृषभ राशि है, मिथुन राशि है, कन्या राशि है, या फिर तुला राशि भी है, या फिर धनु जो राशि है, उन, उनका बोलने का जो नज़रिया तो काफ़ी अच्छा होता है, या फिर बोलने की जो कैपेसिटी होती है काफ़ी अच्छे होते हैं, टॉकेटिव होते हैं। लेकिन यह जो राशि है, मतलब कुंभ राशि के जो व्यक्ति होते हैं उन्हें ज़्यादा बोलना पसंद नहीं आता। अपनी जो बात है वो प्रत्यक्ष कृति में लाकर, एक्शन में लाकर वो बोल कर सकते हैं। लेकिन अपनी बातों पर बहुत ज़्यादा घुमा फिरा के बोलना या फिर डिप्लोमेटिक, डिप्लोमेटिक जिसे नेचर कहते हैं, वो डिप्लोमेटिक नेचर इस राशि में देखा नहीं जाता। ये थोड़ी कमी भी है, या फिर कई ऐसे क्षेत्र होते हैं इसमें ये थोड़ी कमियाँ होती है, लेकिन कई ऐसे क्षेत्र होते हैं कि जिसमें इसी प्रकार के जो राशि या फिर व्यक्ति पाए जाते हैं। और इनका जो नज़रिया होता है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब फॉर्मल होता है या फिर थोड़ा आधुनिक होता है। मतलब ऑर्थोडॉक्स प्रकार का नेचर इनमें देखा नहीं जाता। पुरातन जो नेचर होता है, जो दृष्टि होती है, वो इस राशि में देखी नहीं जाती। हालांकि इनके रहन सहन अगर देखा जाए तो इससे ये पता नहीं चलता है कि इनकी, इनका जो नज़रिया है वो ज़्यादा फॉर्मल है वो या फिर काफ़ी आगे बढ़ने वाला है या फिर मॉडर्न है, उस प्रकार का देखा नहीं जाता, सोचा नहीं जाता, लेकिन रहता ज़रूर है। तो डिसिप्लिन में चलने वाली ये राशि है और लॉजिक पर चलने वाली ये राशि है। तो उस नज़रिए से अगर देखा जाए तो यह जो राशि है वह यह राशि नौकरी में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ सकती है, बिजनेस में, व्यवसाय में ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाती। इसके पीछे दो तीन कारण हैं जो कि जान लेना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे कि मैंने कहा कि यह जो राशि है वह लॉजिक पे चलने वाली राशि है। मतलब क्या करने से क्या होगा, या फिर इतना काम करने से इतना परिणाम होगा, या फिर इतना काम आपको करना है, चाहे वह काम कितना भी बड़ा हो। तो यह बात नौकरी में ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है कि क्योंकि नौकरी में आपको काम दिया जाता है और एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप उसी प्रकार का काम करें, न कि उससे ज़्यादा या फिर उससे कम। तो यही बात इस राशि में काफ़ी अच्छी होती है कि जो भी काम इनको दिया जाता है वो काफ़ी ईमान ईतबारे वो पूरा कर सकते हैं। नौकरी में यही एक्सपेक्टेशन होती है। लेकिन बिज़नेस में ऐसा नहीं होता। बिज़नेस में अगर आपको कोई भी डिसीज़न लेना है तो उसके जो परिणाम होते हैं वो अज्ञात में होते हैं, वो भविष्य में होते हैं। आपको अभी वर्तमान में उसके बारे में आप नहीं कह सकते कि जो भी आप निर्णय लोगे, जो भी आपका स्टांस होगा वो सही होगा या गलत होगा। तो वो बात या फिर वो जो बातें हैं वो हम नहीं कह सकते जो कि भविष्य में है।
और इस राशि में यही थोड़ी कमियां होती है कि जिस जब तक ये कंफर्म नहीं होते कि भविष्य में जाके जो ये डिसीज़न लेने वाले हैं वो सही होने वाला है या नहीं, ऐसे वैरे या फिर उसके परिणाम क्या है, तब तक वो डिसीज़न नहीं लेंगे। तो होता क्या है कि अगर ये राशि बिजनेस में आगे बढ़ती है तो बिजनेस में जो निर्णय लेने की क्षमता होती है या फिर निर्णय लेने चाहिए, अज्ञात में भी निर्णय लिए जाते हैं, तो वो बात इस राशि में देखी नहीं जाती है। करीबन इसी प्रकार की जो बात है वो हमने कन्या राशि में या फिर मिथुन राशि में भी देखी कि वो डिसीजन वो जल्दी नहीं ले पाते। हालांकि इन उसके पीछे उनके वो थोड़ा सा डरते हैं या फिर कॉन्फिडेंस उनका कम होता है, लेकिन कुंभ राशि में वो बात नहीं होती। कुंभ राशि का होता क्या है कि वो तथ्य के आधार पर चल, चलने वाले होते हैं कि जब तक वो कंफर्म नहीं होते तब तक वो डिसीजन नहीं लेते, और यही कमी होने के कारण कुंभ राशि के जो व्यक्ति होते हैं वह बिजनेस कर नहीं सकते। हालांकि देखिए ये जो ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये नियम नहीं हो सकता, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो बिजनेस में ये अड़चन उनमें ज़्यादा देखी जाती है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, उनका जो डिसिप्लिनरी नेचर हो, नेचर होता है, वो डिसिप्लिन की वजह से होता क्या है कि बिजनेस में ये ऐसा नहीं होता कि अगर आप यही डिसिप्लिन पे जो मतलब न, यही कहा यह कहा भी जाता है कि there is no any golden rule for success. तो यही बात बिजनेस में भी देखी जाती है, व्यवसाय में भी देखी जाती है कि आपके लिए कोई नियम नहीं है कि इस प्रकार से अगर आप आ, कोई भी बिजनेस करो तो आप सक्सेसफुल हो जाएगा। सक्सेस का कोई फॉर्मूला नहीं होता, वो अपने आप में आपको डिसीजन लेना है या फिर अज्ञात में आगे चलना है। तो यह बात इस राशि को नहीं भाती, मतलब इनका डिसिप्लिन नेचर होता है और होता भी यही है कि बिजनेस में कभी-कभी ऊपर नीचे भी करना पड़ता है। यह बात इस राशि को बिल्कुल भी नहीं जमती, मतलब सीधे सीधे होती है और जो मन की बात है वही सामने रखने वाले होते हैं। आउट ऑफ the way जाके किसी भी प्रकार का काम यह जो राशि है वो नहीं करती। इस वजह से बिजनेस करने में थोड़ी सी कम होती है, लेकिन नौकरी के बारे में किसी भी प्रकार की नौकरी है, जॉब है, यह जो राशि है वो काफ़ी आगे बढ़ती है। देखिए सिविल सर्विसेज जैसे जहाँ पर दिमाग भी दिमाग भी काम में आता है, डिसिप्लिन नेचर भी काम में आता है, और यह जो पर्टिकुलर राशि है वो सिविल सर्विसेज में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छी तरीके से आगे बढ़ सकती है। तो इस राशि के लिए नौकरी ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। अब ये जो नौकरी है वो किसी भी क्षेत्र में हो सकती है, खास करके ऑफिसेस में काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। एजुकेशन के क्षेत्र में थोड़ी कम हो सकती है, क्योंकि एजुकेशन के क्षेत्र में अगर टीचिंग फैकल्टी होगी तो इस राशि को बोलना ज़्यादा पसंद नहीं आता, जो जो मैंने शुरुआत में कहा। लेकिन इसके व्यतिरिक्त ऑफिस से रिलेटेड कोई भी काम है, किसी भी प्रकार का काम है, या फिर साइंटिस्ट का जो भी रिसर्च के बारे में कोई भी काम है, किसी भी प्रकार का रिसर्च करना है या फिर उसके संदर्भ में अगर कंसिस्टेंसी अगर आपको दिखानी है तो एक ही तरीके का काम कई सालों तक करने वाली ये राशि है। जो कि ये जो बात हमने मकर राशि के बारे में भी देखी, इस वजह से यह जो राशि है वो नौकरी में अच्छे आगे बढ़ सकती है। लेकिन जहाँ पर मार्केटिंग है, कम्युनिकेशन है, वन टू वन कम्युनिकेशन के जो आ, जो भी फील्ड है, क्षेत्र है, उसमें ये राशि ज़्यादा नहीं टिकेगी, क्योंकि उनका इनका जो नेचर होता है वो इस प्रकार का नहीं होता। इसके विपरीत जो भी कार्य क्षेत्र है जो को जो कि नौकरी से ज़्यादा रिलेट करते हैं, उस कार्य क्षेत्र में यह जो राशि मतलब जो कुंभ राशि है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आगे बढ़ सकती है। इसके विपरीत अगर कोई क्षेत्र है या फिर आपको जाना है तो उसके वजह इसके लिए आपकी जो कुंडली है वो देखनी ज़्यादा आवश्यक होती है, क्योंकि ये जो राशियाँ होती है वो सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा के ऊपर आधारित होती है और हर कुंडली में चंद्र के चंद्रमा के व्यतिरिक्त बाकी ग्यारह ग्रह भी होते हैं और वो अपने अपने तरीके से कुंडली पर असर देते हैं। वो असर कौन से है, वो परिणाम कौन से है, वो जान लेने के बाद कार्यक्षेत्र पर कार्यक्षेत्र के बारे में कुछ बाकी जो बातें हैं वो निश्चित की जा सकती हैं। तो दोस्तों, ये था कुंभ राशि का जो Career होता है वो कौन से क्षेत्र में हो सकता है या फिर उनका संपूर्ण व्यक्तित्व कौन से Career के लिए सबसे ज़्यादा लायक होता है, इसके संदर्भ में चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने इसका अनुभव किस प्रकार से लिया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।